आज यानि तेरा जन्वरी को लोहडी का त्योहार मनाय जाता है सभी आज धूम धाम से इसे देश भर में मना रहे हैं वैसे तो लोहडी का त्योहार खास कर पंजाबी संस्कृति का हिस्सा माना जाता रहा है लेकिन आज के समय में हिंदू संस्कृती से जुड़े किसी भी त्योहार को मनाने के लिए भार के पीछे नहीं रहते हैं इसमें बॉलिविट सेलेब्रिटीज भी शामल हैं इस साल तो कुछ बॉलिविट का पल्स के लिए ये त्योहार खास होने वाला है क्योंकि शादी के बाद यह उनकी पहली लोहरी है शादी के बाद की पहली लोहरी को काफी धूम धाम से मनाये जाता है बीते साल कई बॉलिविट सेलेब्रिटीज शादी के बंधन में बंधे हैं विकी कॉशल और केट्रीना कैप, राजकुमार राव और पत्र लेखा सहित ते कपल्स शादी के बंधन में बंधे हैं तो आईए आज के वीडियो में आपको बताते हैं क्यों से कपल्स लोहडी का त्योहार पहली बार साथ में मनाने वाले हैं विक्की कोशल और केट्रीना कैफ विक्की और केट्रीना कैफ शादी के बाद अपनी पहली लोहडी सेलिब्रेट कर रहे हैं खास बात ये है कि विक्की कोशल पंजाबी है और पंजाब में सबसे ज़ादा धूमधाम से लोहडी का त्योहार मनाया जाता है ऐसे में ये कपल भी स्तियोहार को धुम धाम से सलिग्रेट करेंगे अलग कि विक्की कौशल फिलहाल कट्रीना से दूर अपनी तुम की शूटिंग के लिए इंदौर में है जहां वो लहोडी के मौके पर जलेवी का लुद्व ठा रहे है हाल नहीं में विक्की ने अपने इंस्टोग्राम स्टोडी पर जलेवी की तश्वीर पोस्ट करते हुए लिखा है इंदौर ब्रो राजकुमार राव और पत्र लेखा 11 सालों के रिलेशनशिक के बाद राजकुमार राव ने पत्र लेखा से पिछले साल 15 नवंबर कर शादी रचाई वहीं इस सान यी कपल बतोर पती पत्नी अपनी पहली लोडी मनाएंगे यी कपल कैसे अपनी पहली लोडी मनाता है ये देखना भी बेहद दल्चस्थ होगा वरन धवन और नताशा दलाल वरन धवन अपनी लीदी लव नताशा दलाल के साथ शादी के बंधन में बंध चुके हैं दोनों ने भीतिस साल 24 जिन्वरी को शादी कर ली थी इनकी शादी में कुछ खास फेंडस और फैमली वाले शामिल हुए थे शादी के बाद ये दोनों की पहली लोडी होने वाली है पिछले साल ये एक्ष्यामी गौतम और डिरेक्टर आदित धार तिमाचली रीटी डिवासे शादी के बंधन में बंध है आदित्य धर और यामी गौतम ने बिकुल सिंपेग वेडिंग की धी उनकी शादी में महज 20 लोग शामल हुए थे यामी और आदित्य साथ में दिवानी और करवाचोग सेलिबरेट कर चुके हैं और अब वह पहली लोहडी साथ में सेलिबरेट करने वाले हैं अभिनेत्री अनिशका रंजन और आदित्य सील अभिनेत्री अनिशका रंजन भी शादी के बाद अभिनेता और पती आदित्य सील के साथ अपनी पहली लोहडी सेलिबरेट कर रही हैं खबरों की माने तो अनिशका और आदित्य ने अपनी पहली लहुडी के लिए एक शांधर सलिब्रेशन का आयोजन किया था लेकिन वाइरस के प्रकॉप के कारण उन्होंने अपनी योजना बदल दे है अब वो पूरे परिवार के साथ घर पर ही धोम धाम से लहुडी सलिब्रेट करेंगे